Deadpool and Wolverine से WOLVERINEPOOL का first look revealed. Cameo karte dikhega Hugh Jackman का एक Mercenary variant भी। x-men 97 सीरीज के प्रीमियर से ठीक पहले शो का creator fired. Sabhi episodes के titles and runtime leak. Disney Plus के Agatha show के title confirmation से रिवील हो चुके हैं शो के episode names. And DCU की the Batman 2 की updated release date and Superman movie की bts photo से leaked प्लॉट पॉइंट। इन सब अपडेट्स के साथ बोनस स्पॉयलर्स रिलेटेड है वेनम 3 के title and release date change से, तो उसके लिए वीडियो एंड तक जरूर देखना। Hi super fans, I am Swapnil and welcome back to super spoilers season 2। Marvel animation का फर्स्ट प्रोजेक्ट x-men 97 जो नेक्स्ट वीक रिलीज होगा, उसके प्रमोशन के लिए marvel स्टूडियोज ने 30 सेकंड का एक प्रोमो ट्रेलर रिलीज किया है जो फिर से दिखा रहा है वही 90s की वाइब्स। एंड इस शो का प्रीमियर नेक्स्ट वीक होगा दो एपिसोड्स के साथ। बट शॉकिंगली इससे ठीक पहले फायर कर दिया गया है इस शो के क्रिएटर बो डिमायो को। अब ये डिसीजन काफी सरप्राइजिंग हुआ है क्योंकि इससे रिलेटेड कोई न्यूज पास्ट में हमें मिली ही नहीं थी। इनफैक्ट सब कुछ इतना जल्दी किया गया है कि उनकी कंपनी ईमेल आईडी डीएक्टिवेट कर दी गई है और कास्ट एंड क्रू को भी नोटिफाई कर दिया गया है कि अब वो इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड नहीं है। प्लस उनका पर्सनल इंस्टाग्राम अकाउंट भी डिलीट हो चुका है। अब ऐसा करने का रीजन अभी भी अनक्लियर है, लेकिन सरप्राइजिंग इसलिए क्योंकि डिमायो पास्ट में काफी सारे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स का पार्ट रह चुके हैं। डिज्नी प्लस की live action series Moon Knight में वो एज कंट्रीब्यूटिंग राइटर थे एंड फ्यूचर में आने वाली ब्लेड मूवी के लिए भी उन्होंने ड्राफ्ट्स लिखे हैं। एंड जनरली जब क्रिएटर्स ऐसे प्रोजेक्ट से सेपरेट होते हैं तो वो मेंशन किया जाता है मोस्टली क्रिएटिव डिफरेंसेस की वजह से, लेकिन यहाँ पर टर्म यूज की गई है फायर्ड, जिसे हमने लास्ट टाइम सुना था जोनाथन मेजर्स के नाम के साथ, जिसका रीजन काफी सीरियस था। तो हो सकता है कि डेमायो को फायर करने का भी रीजन वैसा ही सीरियस हो। लेकिन मूविंग टू x-men 97, इस सीरीज के सभी एपिसोड्स के titles रिवील कर दिए गए हैं, जिनमें फर्स्ट एपिसोड होगा टू मी माई x-men जो होगा 30 मिनट्स 30 सेकंड का, और सेकंड म्यूटेंट लिबरेशन बिगिंस होगा 30 मिनट्स 39 सेकंड का। इसके अलावा बाकी के एपिसोड्स के नाम आप स्क्रीन पॉज करके चेक कर सकते हो। बट titles के साथ ही शो का वीकली रिलीज शेड्यूल भी कंफर्म हो गया है, जो पास्ट वीक में हमने प्रेडिक्ट भी किया था, यानी कि एपिसोड्स एवरी वेडनेसडे को ही रिलीज होंगे। इसके अलावा marvel इस शो के प्रमोशन के लिए काफी इंटरेस्टिंग चीजें कर रहा है, जहां पर कुछ प्रोमो इमेजेस जो कि बेसिकली पोस्टर्स या कार्ड्स की तरह है उन्हें भी लॉन्च किया गया है। ये कार्ड्स बेसिकली दिखते हैं जो 90s में किड्स कलेक्ट करते थे उन कार्ड्स की तरह। ये सीरीज डेफिनेटली नॉस्टैल्जिया क्रिएट करते दिखेगी। एंड नेक्स्ट वीक से इसके वीकली एपिसोड्स रिलीज होंगे वेडनेसडे को, जिसके ब्रेकडाउन्स भी आपको रेगुलरली मिलते रहेंगे, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। DCU की तरफ से न्यू अपडेट्स है रॉबर्ट पैटिंसन की the Batman 2 से रिलेटेड। 2022 में आई द बैटमैन उस टाइम DCU का पार्ट ना रहते हुए भी सुपर हिट हुई थी एंड इनिशियली रॉबर्ट पैटिंसन के बैटमैन को मिक्स्ड रिव्यूज मिले थे, बट मूवी के सक्सेस के बाद ही इसका सेकंड पार्ट अनाउंस कर दिया गया था। बट लास्ट ईयर की राइटर स्ट्राइक की वजह से इसकी स्क्रिप्टिंग में काफी डिले हो गया, जिस वजह से इसकी रिलीज डेट अब आगे पुश की जा रही है। इसकी ओरिजिनल रिलीज डेट थी थर्ड अक्टूबर 2024 जो अब एक दिन पीछे और एक साल आगे शिफ्ट की गई है, यानी कि अब मूवी रिलीज होगी सेकेंड अक्टूबर 2026 को। अगेन सीक्वल भी करंट DCU से अनलिंक्ड रहेगा, यानी कि DCU के अनाउंसमेंट के टाइम जो जेम्स गन ने बताया था ये मूवी बेस्ड होगी एक ऑल्टरनेट वर्ल्ड में जिसे dc यूनिवर्स में बुलाया जाएगा एल्स वर्ल्ड। तो डायरेक्टर मैट रीव्स के अंडर बनने वाली इस मूवी की स्क्रिप्टिंग पे ही अभी काम चल रहा है, लीक्स में अभी काफी टाइम लगेगा। लेकिन DCU की फर्स्ट मूवी सुपरमैन की शूटिंग ऑलरेडी शुरू हो चुकी है, तो उससे रिलेटेड लीक्स आने जरूर शुरू होंगे। इनफैक्ट रिसेंटली जेम्स गन ने अपने इंस्टाग्राम पे शेयर की थी एक फोटो जो इसी मूवी के सेट की है। इस फोटो में उनके साथ है पीटर सैफरन जो dc स्टूडियोज के को सीईओ है। ये शूटिंग हो रही है नॉर्वे में एक फ्रोजन टुंड्रा में। अब ऑब्वियसली इस फोटो से ये क्लियर तो नहीं हो रहा कि यहाँ शूटिंग किस सीन की हो रही है, बट dc की हिस्ट्री से हम ऑलरेडी जानते हैं कि ये लोकेशन हो सकती है द फोर्ट्रेस ऑफ सॉलिट्यूड जो अर्थ पे सुपरमैन का होम बेस रहा है, एंड यहीं पे विजिट करके उसे अपनी पास्ट हिस्ट्री और अपने प्लेनेट की डिटेल्स पता चली थी। इस फोर्ट्रेस को हम पास्ट की मूवीज में भी देख चुके हैं एंड रिसेंट की सुपरमैन मूवी से मिस होने के बाद ये लोकेशन हमें फिर से देखने मिलेगी DCU की अपकमिंग सुपरमैन मूवी में। सुपरमैन की रिलीज डेट अभी भी 11 जुलाई 2025 ही है एंड होपफुली हॉलीवुड में कोई और स्ट्राइक नहीं हुई तो अगले साल इसी डेट को हमें ये मूवी जरूर देखने मिलेगी। Agatha Darkhold Diaries, Agatha House of Harkness, Agatha Coven of Chaos. Disney Plus के Agatha पे बेस्ड इस शो को पास्ट में मल्टीपल नाम मिलते आ रहे हैं एंड इस चीज का पास्ट में मजाक भी बना था कि एक शो का नाम फाइनल नहीं हो पा रहा, लेकिन रिसेंटली यूएस कॉपीराइट ऑफिस में इस शो के नाम को फाइल किया गया है, जिसके बाद marvel के ऑफिशियल साइट पे भी इस शो का टाइटल चेंज करके रखा गया है सिर्फ Agatha. यस, it means कि इस शो के टाइटल में कुछ भी आगे सबटाइटल नहीं होगा, लेकिन फिर पास्ट में हमें जो इतने सारे सबटाइटल्स मिल रहे थे उनका क्या? एक्चुअल में इनसाइडर्स से ये पता चला है कि ये सभी सबटाइटल्स एक्चुअल में इस शो के एपिसोड्स के titles होंगे, जिसमें फर्स्ट एपिसोड का टाइटल है एग्नेस ऑफ वेस्ट व्यू और लीक्स के हिसाब से इस फर्स्ट एपिसोड में एग्नेस जो अभी भी वांडा के स्पेल में ट्रैप्ड है वो वेस्ट व्यू में ही दिखेगी एक मर्डर केस को सॉल्व करने की कोशिश करते हुए। सीरीज में टोटल 9 एपिसोड्स हैं एंड उनमें से हमें 4 के नाम तो पता ही है, लेकिन साथ ही में यहाँ इन एपिसोड्स का रन टाइम जो होगा ऑलमोस्ट 30 मिनट्स वो भी कंफर्म हो गया है। एडिशनली Agatha harkness का व्हाट इफ के सीजन 3 में अपीयर होने का भी रूमर चल रहा है। व्हाट इफ के सीजन 3 में कई सारे पास्ट कैरेक्टर्स दिखेंगे जो mcu में दिख चुके हैं, जिनमें शैंग-ची और मून नाइट और ब्लेड भी आते हैं। इसके अलावा इटर्नल्स टीम के मेंबर्स भी यहाँ दिखेंगे। अब उन्हें में ऐड हो गई है Agatha harkness भी। सीरीज के प्रीमियर की बात करें तो इसी साल सितंबर से अक्टूबर के बीच ये सीरीज प्रीमियर होगी, क्योंकि प्लानिंग है इसे हैलोवीन के अराउंड रिलीज करने का एंड I think उस हिसाब से इसका trailer San Diego Comic Con में जुलाई मंथ में रिलीज किया जाएगा। बट इस टाइटल के ट्विस्ट को लेके इतना क्लियर है कि इट वाज अब फाइनली बात करते हैं deadpool एंड wolverine की, जहां पे लेटेस्ट लीक से रिवील हुआ है WOLVERINEPOOL का फर्स्ट स्केच। कॉमिक्स में दिखा wolverine और deadpool का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन, जिसकी कॉस्ट्यूम है deadpool की लेकिन मास्क है wolverine का विद हिज क्लॉज। इस स्केच में देखा जाए तो उसका फेस मास्क मैच करता है स्टार लॉर्ड के मास्क से। एंड जैसे कि हम ऑलरेडी जानते हैं कि यहाँ पर मल्टीपल वेरिएंट्स हमें देखने मिलेंगे deadpool और wolverine के, जिसका पास्ट रूमर से रीजन था कि deadpool एक परफेक्ट wolverine variant ढूंढ रहा है एंड हो सकता है कि एक WOLVERINEPOOL ही उसका सॉल्यूशन हो। अब ये सिर्फ स्केच ही है, लेकिन इंटरनेट पे फैंस के बहुत सारे एआई वेरिएंट्स इस कैरेक्टर के देखने मिल रहे हैं एंड होपफुली मूवी में हमें जितने भी कैरेक्टर्स देखने मिलेंगे वो इन सारे एआई कैरेक्टर्स से बेटर ही दिखेंगे। एडिशनली hugh jackman का एक और wolverine variant यहाँ देखने मिलेगा, जो होगा 2013 की the Wolverine movie वाला ग्रीन जैकेट wolverine, जो कि बेसिकली इस मूवी में एक मर्सनरी फॉर हायर था। एंड क्योंकि उस मूवी में उसके बोन क्लॉज ही थे जो मूवी के एंड तक वैसे ही रखे गए थे, तो हो सकता है कि यहाँ पे इस वेरिएंट के भी बोन क्लॉज हो। ऑल्सो इस मूवी में दोपिंदर के कैरेक्टर को प्ले करने वाले एक्टर करण सोनी ने कहा है कि इस मूवी में केविन फाइगी के ऊपर मल्टीपल जोक्स मारे गए हैं। अब फोर्थ वॉल ब्रेक करने वाला कैरेक्टर है तो केविन फाइगी पे कमेंट्स जरूर होंगे एंड I think इसमें उनका भी अप्रूवल होगा। बट हो सकता है कि ये जोक्स जिस केविन के ऊपर मारे गए हैं वो ये वाला केविन नहीं बल्कि ये वाला केविन हो। एंड जिस तरह से she Hulk इस केविन से मिली थी, क्योंकि वो भी फोर्थ वॉल ब्रेक कर सकती है, हो सकता है वैसे ही वेड विल्सन भी इस केविन से मिले एंड then या तो उसे कन्विंस करे या फिर उसे डिस्ट्रॉय करे, जिसकी वजह से mcu और फॉक्स यूनिवर्स के x-men आपस में कोलाइड होंगे। अब रिसेंट में जितनी भी mcu के प्रोजेक्ट्स फ्लॉप हो रहे हैं और स्टोरीज को लेके जो क्रिटिसिज्म हो रहा है उसका रीजन केविन फाइगी को माना जा रहा है। लेकिन देखा जाए तो 15 साल से केविन फाइगी mcu को जहां तक लेके आए हैं, अगले और 10 से 15 साल तक अगर वो ऐसे ही टिके रहे, स्पेशली x-men के इंटीग्रेशन के साथ, प्लस जितने भी प्रोजेक्ट्स रिड्यूस किए गए हैं और स्टोरीज एंड कंटिन्यूटी पे ध्यान दिया जा रहा है, तो I think mcu के लिए उनसे बेटर और कोई नहीं हो सकता। इस बारे में अपने थॉट्स मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताना। एंड बोनस स्पॉयलर्स, वेनम 3 जिसका पास्ट में रूमर्ड टाइटल था Venom the Lethal Protector, recent confirmation मिल रहे हैं कि उसका टाइटल चेंज करके अब फाइनल हो चुका है वेनम द लास्ट डांस। इस नाम का भी रूमर हमें पास्ट में मिला था, लेकिन इसे इतना पसंद नहीं किया गया था। एंड फैंस के हिसाब से अगर इसका टाइटल वेनम 3 भी रखा जाता तब भी कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक वैसे ही जैसे deadpool 3 को deadpool एंड wolverine रखा गया है, but then title doesn't matter क्योंकि लोग देखने जाएंगे स्टोरी को एंड इन कैरेक्टर्स के साथ जुड़े हुए एक्टर्स को। एंड अगर एसएसयू की बात करें, जिनकी इस साल की मैडम वेब ऑलरेडी फ्लॉप हो चुकी है, जिससे रिलेटेड एक न्यूज थोड़ी देर में बताता हूँ, बट इनकी सेकंड मूवी होगी क्रेवन द हंटर, जिसके बाद वेनम द लास्ट डांस आएगी। एंड अगर आने वाली ये मूवीज भी नहीं चली तो शायद हो सकता है कि एसएसयू के लिए भी ये द लास्ट डांस हो। अब नेक्स्ट वीडियोस के लिए एंड स्क्रीन से रिकमेंडेड वीडियो जरूर चेकआउट करना एंड वीडियो एंड तक देख रहे हो तो लाइक भी कर देना क्योंकि वो एकदम फ्री है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड मैडम वेब पे लास्ट वीक मेरे बताए डकोटा जॉनसन के कमेंट्स को लेके सोनी के बॉसेज उनसे काफी।